भारत में पहला बड़ा साम्राज्य यदि किसी ने स्थापित किया था तो वो किया था chandragupta maurya. किसने किया था? पहली बार पूरे भारत को एक सूत्र में बांधने वाला कोई राजा था तो वो कौन था? chandragupta maurya, जिसका साम्राज्य क्या कहलाया? मौर्य साम्राज्य। अफगानिस्तान से लेके बंगाल की खाड़ी तक, अफगानिस्तान से लेके बंगाल की हिंदू कुश की पहाड़ियां, अफगानिस्तान में जो पहाड़ियां उनका नाम क्या है? हिंदू कुश। हिंदू कुश की पहाड़ियों से लेके बंगाल की खाड़ी, पूरा का पूरा भारत chandragupta maurya के अधीन था। इनकी राजधानी हुआ करती पाटलिपुत्र। राजधानी कौन सी थी? जिसको आजकल आप बोलते हो पटना। क्या बोलते हो? पर जब मौर्य साम्राज्य का विखंडन हुआ, जब मौर्य एम्पायर का डिक्लाइन हुआ, तो इतने बड़े राजा नहीं बचे। मौर्यों के बाद में भारत में राजा बने थे शुंग। कौन बना था? शुंगा डायनेस्टी आती है, शुंग राजवंश आता है। शुंगों के टाइम में राजधानी थोड़ी चेंज हुई और मध्य प्रदेश में एक जगह पड़ती है, वो राजधानी बन गई विदिशा। क्या राजधानी बन गई? एक बार छोटे छोटे राजे शुंग आए, कण्व आए, सातवाहन आए, छोटे छोटे राजवंश आते चले गए। फिर एक बड़ा राजवंश आया गुप्त। कौन सा राजवंश आया? वापस से एक बार वही भारत पूरा का पूरा गुप्तों के अधीन था। एक बार फिर राजधानी थी पाटलिपुत्र। कौन सी राजधानी थी? गुप्त खत्म हुए, वापस भारत विखंडित हुआ, वापस भारत विखंडित हुआ। इस बार भारत की राजधानी बन गई कन्नौज। क्या बन गई? यूपी में जगह पड़ती है। कहां जगह पड़ती है? कन्नौज को राजधानी बनाने वाला यूपी में जो राजा था, उस राजा का नाम था हर्षवर्धन। क्या नाम था? अच्छा, मौर्यों और गुप्तों के टाइम में जब राजधानी पाटलिपुत्र थी, तब उनका अधिकार उत्तर भारत पे भी था और दक्षिण भारत पे भी। नॉर्थ इंडिया और साउथ इंडिया दोनों पर ही गुप्तों का और मौर्यों का अधिकार रहा था। लेकिन हर्षवर्धन के टाइम राजधानी तो कन्नौज थी, लेकिन हर्षवर्धन के पास साउथ इंडिया नहीं है। हर्षवर्धन के पास केवल क्या है? नॉर्थ इंडिया, नॉर्थ इंडिया था। अब हर्षवर्धन मर गया। हर्षवर्धन के मरने के बाद में भारत में कई अलग अलग छोटे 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 राज्य बन गए। कन्नौज उत्तर भारत का मुख्य केंद्र है। अब कहा गया भाई जो कन्नौज पे कब्जा करेगा वो उत्तर भारत का सबसे बड़ा राजा। तो कन्नौज पे कब्जा कौन करे? तो कन्नौज पे कब्जा करने के लिए तीन लोग लड़े आपस में। अपने राजस्थान और गुजरात में एक राजवंश हुआ करता, इसका नाम था प्रतिहार। कौन सा राजवंश था? जिनकी राजधानी थी अपने जालोर में एक जगह भीनमाल। कौन सी जगह? साउथ इंडिया में कर्नाटक और महाराष्ट्र में एक राजवंश हुआ करता जिसका नाम था राष्ट्रकूट। कौन सा राजवंश है? और इनकी जो राजधानी थी वो राजधानी थी मान्यखेत। क्या राजधानी थी? बिहार और बंगाल में एक राजवंश था, इसका नाम था पाल, और इनकी राजधानी थी मुंगेर।
कौन सी राजधानी है? कन्नौज पे कब्जा करने के लिए भारत की तीन पावर आपस में लड़ रही है, वेस्टर्न भारत में, साउथ इंडिया में, ईस्टर्न इंडिया में। इनको नॉर्थ पे कब्जा करना है। ईस्ट, वेस्ट और साउथ वालों को कब्जा कहां पे करना है? नॉर्थ में सेंटर कौन सा है, जो किसी टाइम किसकी राजधानी था? हर्षवर्धन के मरने के बाद उसके जो उत्तराधिकारी है वो ज्यादा योग्य नहीं है, योग्य नहीं है तो ये तीनों चाहते हैं यहां पर क्या कर ले, कब्जा। सबसे पहले पालों ने कब्जा किया। किसने कब्जा किया? पाल बिहार में बैठे, मुंगेर बिहार में, यूपी में कन्नौज, तो बिहार से यूपी आए और कन्नौज पे उन्होंने क्या कर लिया, कब्जा। ये बात पता चली प्रतिहारों को। प्रतिहार अपने गुजरात राजस्थान में बैठे हुए, भीनमाल राजधानी है। प्रतिहार गए, प्रतिहारों ने पालों को भगा दिया और कहां पे कब्जा कर लिया। ये बात पता चली राष्ट्रकूटों को। तो राष्ट्रकूट गए, इन्होंने प्रतिहारों को भगा दिया और कहां पे कब्जा कर लिया, कन्नौज। पहला राउंड समाप्त होता है। पहले राउंड में पाल आए, फिर प्रतिहार आए, फिर कौन आए? राष्ट्रकूट कहां के हैं? South India. साउथ और नॉर्थ के बीच में एक रेंज है, विंध्याचल। कौन सी रेंज है? विंध्याचल रेंज इंडिया को दो पार्ट में साफ साफ बांट देती है, नॉर्थ इंडिया अलग, साउथ इंडिया अलग। आप सोच के देखो, जिस टाइम ट्रांसपोर्टेशन नहीं था ज्यादा, कम्युनिकेशन नहीं था, तो नॉर्थ से साउथ में आना बहुत मुश्किल था। पहाड़ क्रॉस करके इधर कोई आता ही नहीं था। साउथ वाले साउथ में बैठे, नॉर्थ वाले नॉर्थ। लेकिन पहली बार एक साउथ की पावर आके नॉर्थ पे कब्जे कर रही है, वो पावर कौन सी है? राष्ट्रकूट इधर आके कब्जे कर रहे हैं। कहां पे कब्जा कर लिया? साउथ में। राष्ट्रकूटों के अलावा कई छोटे छोटी पावर और थी, इतने शक्तिशाली नहीं थे पर छोटे छोटे कई थे। जैसे यहां पर थे चेर, चोल, पांडे, चालुक्य, पल्लव, कदम्ब, गंग, वनवासी, ऐसे छोटे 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 पावर थे। इन सबको पता चला कि आजकल राष्ट्रकूट तो कहां चले गए, इसलिए राष्ट्रकूटों की राजधानी खाली पड़ी है। तो इन सब ने गठबंधन बनाया, टीम बनाई इन सबने, और टीम बना के इन्होंने कहां कब्जा कर लिया। ये बात पता चली राष्ट्रकूटों को। राष्ट्रकूट कहां बैठे हैं कि अपने तो घर पे ही कब्जा हो गया, तो दूसरों के कब अपने दूसरों के घरों पे कब्जे करिए बैठे हैं, लोगों ने अपने घर पे कर लिया। तो वो बेचारे भाग के आए वापस, और भाग के आके इन कुकुरमुत्तों को पीटा और वापस उन्होंने अपनी राजधानी पे कब्जा किया। अब कन्नौज खाली, पाल गए, इन्होंने कहां कब्जा कर लिया? प्रतिहार आए, इन्होंने कहां कब्जा कर लिया? राष्ट्रकूट आए, इन्होंने कहां कब्जा कर लिया? ये सारे मिले, इन्होंने कहां कब्जा कर लिया? इसलिए राष्ट्रकूट ही दो राउंड। कितने राउंड आ गए? पर ये दो राउंड में राष्ट्रकूटों को एक बात समझ में आ गई कि पार नहीं पड़ेगी। नॉर्थ में अपनी पार या तो अपने साउथ को रख सकते हैं या अपने किसको रख सकते हैं? नॉर्थ। यदि नॉर्थ और साउथ दोनों को लेने की कोशिश की तो या तो हाथ से नॉर्थ निकलेगा या हाथ से क्या निकलेगा। और कोई भी आदमी चाहता है घर तो मजबूती से रहे, घर बचाए, बाद में पड़ोसी का कब, प्लॉट पे कब्जा देखेंगे, मान्य खेती नहीं रहेगा तो कन्नौज बैठ के करेंगे क्या? तो राष्ट्रकूटों ने जाना क्या कर दिया? बंद। दो राउंड में तो तीनों लड़े, बाद में राष्ट्रकूटों ने जाना बंद कर। इस बार पालों ने प्रतिहारों को हराया और कन्नौज पे कब्जा कर लिया। कौन जीत गए? पाल। तीन राउंड। कितने राउंड हो गए? पहले दो राउंड में तीनों है, तीसरे राउंड में दो, चौथे राउंड में प्रतिहारों ने पालों को हराया और कहां पे कब्जा कर लिया? कन्नौज। तीसरा और चौथा राउंड केवल किसके बीच में हो रहा है? पाल और प्रतिहार। पहली बार जीते पाल, दोबारा कौन जीत गए? प्रतिहार। प्रतिहारों ने कहां कब्जा कर लिया? कन्नौज। पाल कमजोर हो गए। अब पालों ने वापस हमला किया ही नहीं, पालों ने हमला नहीं किया तो फिर प्रतिहारों का कब्जा कहां पर हो गया? कन्नौज पर। अब राष्ट्रकूटों को बैठे बैठे धड़धड़ी आए, इन्हें ये दांत किटकिटाएगी यार, इन प्रतिहारों की इतनी औकात कि ये कन्नौज पे कब्जा किए बैठे। पर इनको पता था कि यदि अपने जाके कन्नौज पे कब्जा कर भी लिया तो लंबे टाइम तक रख नहीं पाएंगे, क्योंकि पीछे वाले तंग करेंगे यहाँ पे। इस बार राष्ट्रकूटों ने एक नई नीति अपनाई। एक राजा गया, इसने राजा ने जाके कन्नौज में कौन बैठे हैं? प्रतिहार। इनको भयंकर हराया, बहुत ढंग से हराया, टैक्स लो, टैक्स दो हमें। वहां से टैक्स लिया और टैक्स लेके वापस आ गया फटाफट भाग के। तो पांचवें चरण के अंदर राष्ट्रकूट किस पे हमला करते हैं? प्रतिहारों पे, और प्रतिहारों को हरा के टैक्स लेके वापस। थोड़े दिनों बाद राष्ट्रकूटों का एक राजा और बना, उसने वापस अटैक किया प्रतिहारों पे, वापस टैक्स लिया और वापस भाग के आ गया। छह राउंड चले। कितने राउंड चले? 200 साल। ये लड़ाई कितने साल तक है? भारत का त्रिपक्षीय संघर्ष, भारत का ट्राई स्ट्रगल ऑफ इंडिया, 200 साल तक। कौन कौन सी तीन शक्तियों के बीच, कहां पे कब्जे को लेके? इस पूरे लड़ाई में एक पावर जो कभी हारी नहीं वो कौन सी थी? लेकिन एक पावर जो कन्नौज पे कब्जा कर लेती है वो कौन सी है? कब्जा करने में सफल कौन हुए? प्रतिहार। और जो कभी हारे नहीं वो कौन से थे? पहले के तीन दो राउंड में तो तीनों, बाद में दो राउंड में पाल और प्रतिहार, बाद में दो राउंड में राष्ट्रकूट और प्रतिहार। याद आएगी बात? अच्छा, राष्ट्रकूटों ने चार हमले किए, दो बार कब्जा किया और दो बार टैक्स लेके वापस आ गए। चार अलग अलग राजा गए। अब एक राजा जाएगा, कब्जा करेगा, वापस आएगा, जाएगा, कब्जा करेगा, वापस आएगा, चार बार गए। मान लो एक राजा एक लाख की सेना लेके कन्नौज गया, पांच साल कब्जा रखा, फिर वापस आया, तो क्या एक लाख सारे वापस आ जाएंगे? पांच साल में कई वहां बस जाएंगे। तो कुछ लोग यहाँ कन्नौज के आसपास बस गए।
आसपास के पहाड़ का इलाका था, उस पहाड़ वाले इलाके में बस गए। कन्नौज के आसपास जो पहाड़ वाला इलाका था यूपी के अंदर, जहां पर वो जाके बसे थे, वो इलाका कहलाता था गढ़वाल। क्या कहलाता था? उत्तराखंड वाला हिस्सा आज भी पहाड़ वाला जो भाग ऊपर की तरफ, उसको क्या बोलते हैं? गढ़वाल। तो राष्ट्रकूट गढ़वाल में बस गए जाके। कहां बस गए? तो उन राष्ट्रकूटों को बोलना शुरू कर दिया गहड़वाल। क्या नाम पड़ गया उनका? वे राष्ट्रकूट जो गढ़वाल इलाके में बसे हुए थे, क्या कहलाने लगे? अब वो बसे हुए इधर पहाड़ों वाले इलाके में बैठे हुए अपने। समय का चक्कर घुमा, साउथ इंडिया में राष्ट्रकूट खत्म हो गए और साउथ इंडिया में एक नया वंश आ गया चालुक्य। कौन सा वंश आ गया? साउथ इंडिया। राष्ट्रकूट तो कमजोर हो गए, यहां पर इनकी पावर की जगह कौन सी किसने ले ली? चल। पर यहां कन्नौज में प्रतिहार कमजोर हो गए। कन्नौज में कौन कमजोर हो गए? और कन्नौज पे कब्जा कर लिया इन्होंने, गहड़वालों ने। किसने कब्जा कर लिया? गहड़वाल। वे राष्ट्रकूट है जो कभी यूपी में आके बस गए। इसका मतलब साउथ इंडिया में इनको हम राष्ट्रकूट बोलते हैं और कन्नौज में जब ये आ जाते हैं तो इन्हीं का नाम क्या पड़ जाता है? और इन्हीं में से एक बंदा राजस्थान आ गया। इन कन्नौज वालों में से एक बंदा कहां पर आ गया? पल्ले पड़ी बात। तो साउथ इंडिया में यही क्या कहलाते हैं? कन्नौज में आके इन्हीं का नाम क्या? इसलिए कन्नौज वाले गहड़वालों के नाम दोनों मिलते हैं। कन्नौज वालों में कई जगह उनको गहड़वाल लिखा हुआ है, कई जगह उन्हीं को राठौड़ लिखा हुआ है। अच्छा, राठौड़ नाम कैसे पड़ गया? राष्ट्रकूट, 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 राष्ट्रकूट करते करते धीरे धीरे क्या हो गया? राष्ट्र। ये राष्ट्रकूट से बना, ये वास्तव में नाम तो था राष्ट्रकूट, और धीरे धीरे ये हुआ ये राठ ऊड। क्या हुआ? और राठौड़, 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 राठौड़ करते करते तो पुराने जो भी अभिलेख मिलते हैं उनमें राठौड़ है ही नहीं, उनमें क्या लिखा है? तो राष्ट्रकूट से हुआ राठौड़, राठौड़ से क्या हो गया? इन्हीं को साउथ इंडिया में आप राष्ट्रकूट कहते हो, इन्हीं को आप जब नॉर्थ के अंदर आते हैं तो इनको गहड़वाल बोलते हो, और जैसे वेस्ट की तरफ आते हो तो क्या बोलते हो? गहड़वाल। गढ़वाले वाले इलाके की वजह से थे भाई। इन्होंने कहा कि भाई हम राठौड़ है, कौन से राठौड़ हो रहे कि गहड़वाल, गहड़वाल। और राजस्थान की तरफ आए तो गहड़वाल वाला तो कुछ था नहीं, तो इन्होंने कहा भाई कौन हो तुम? तो हम तो राठौड़। आई बात समझ में? तो तीनों एक ही बात है। अब ये इतिहास करूंगा डिबेट है, कई कहते हैं कि एक ही नहीं है यार, कोई कहता है एक ही, अपने इतना ज्यादा लोड नहीं लेना। आपको हिस्ट्री में पीएचडी करे वो लोड ले। अपने सिंपल क्वेश्चन पूछेंगे कि राजस्थान के राठौड़ों की उत्पत्ति कौन कौन से वंशों से मानी जाती है? कन्नौज के गहड़वाल या दक्षिण भारत के या कोई वैसे क्वेश्चन पूछेगा राजस्थान के राठौड़ दक्षिण भारत के कौन से वंश से उत्पन्न हुए, या कन्नौज के गहड़वालों से राजस्थान की कौन सी शाखा उत्पन्न हुई? पहले पड़ जाएगी बात।